हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग रिव्यू करेंगे नेटफ्लिक्स की मूवी Deep को, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Deep ये मूवी आज ही नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ हुई है। अगर हम इसकी कहानी की बात करें तो ये कहानी है जेन, विन, सिन और पिच नाम के चार बच्चों की। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आ जाता है जब ये चारों न्यूरो साइंस के एक एक्सपेरिमेंट का पार्ट बन जाते हैं, क्योंकि इस एक्सपेरिमेंट का पार्ट बनने के लिए उन्हें काफ़ी सारे पैसे ऑफर किए जाते हैं। तो किस तरह का ये एक्सपेरिमेंट रहता है और अब इन चारों के साथ क्या-क्या होने वाला है और क्या ये एक्सपेरिमेंट इनकी जान ले लेगा या नहीं, ये सब जानने के लिए तो आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। अगर हम इसके स्क्रीन प्ले की बात करें तो इस मूवी का स्क्रीन प्ले ठीक ठाक ही है, यानी बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं है लेकिन बहुत ज़्यादा खराब भी नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग में आपको इस मूवी में काफ़ी सब्र रखना पड़ेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में आप इस मूवी के साथ चाहकर भी कनेक्ट नहीं हो पाओगे। लेकिन फिर धीरे धीरे जिस तरह से ये मूवी आगे बढ़ती है हम इस मूवी के साथ कनेक्टेड फील करने लगते हैं और हम जानना चाहते हैं कि अब इन चारों के साथ क्या होने वाला है और ये चारों किस तरह से रिएक्ट करने वाले हैं। स्पेशली जो इस मूवी का सेकंड हाफ है जहाँ पर ये चारों बहुत दिनों से नींद नहीं लेते हैं, जिसके कारण इन चारों की मेंटल हेल्थ काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो जाती है, वो पार्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और अगर हम इस मूवी के ट्विस्ट एंड टर्न्स की बात करें तो वो भी ठीक ठाक ही है, बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग तो नहीं है, क्योंकि हम इन सारे ट्विस्ट को काफ़ी आसानी से प्रेडिक्ट कर लेते हैं और हमें पता होता है कि ये मूवी कहाँ जा रही है। लेकिन फिर भी ये ट्विस्ट अच्छे हैं, हमें इस मूवी के साथ होल्ड करके रखते हैं। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट की, तो वो भी काफ़ी बेहतर हो सकता था, क्योंकि सभी कैरेक्टर्स को बस बेसिक लेवल तक ही डेवलप किया गया है, जिसके कारण हम किसी भी कैरेक्टर के साथ पूरी तरह से कनेक्ट नहीं हो पाते हैं। इसीलिए जो कुछ भी उनके साथ हो रहा होता है वो हम पे उतना इमोशनल इंपैक्ट नहीं डाल पाता है और जो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स हैं वो भी बस ठीक ठाक ही हैं। और भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं इस मूवी में, जैसे कि इस मूवी को देखते वक्त हमारे मन में कई तरह के सवाल आते हैं लेकिन उनके जवाब ये मूवी हमें नहीं देती है। लेकिन अगर मैं इन सब पे डिटेल में बात करने गया तो आपका इस मूवी में देखने लायक कुछ भी नहीं बचेगा। और अगर हम एक्टिंग की बात करें तो सभी एक्टर्स का काम बस ठीक ठाक ही है, किसी का भी काम बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। और कहीं कहीं जगह तो ये एक्टर्स हमें ओवर ड्रामेटिक लगते हैं, लेकिन यहाँ जिन्होंने डॉक्टर के कैरेक्टर को प्ले करा है उनकी बात करना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि उनका काम सच में काफ़ी ज़्यादा खराब है और जिस तरह के वो ऑकवर्ड पोजेस अपने डायलॉग डिलीवरी में लेते हैं वो सच में काफ़ी ज़्यादा खराब हैं। और उन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा था कि इन्हें अपने डायलॉग्स भी याद नहीं हैं। और अगर हम डायरेक्शन और एडिटिंग की बात करें तो डायरेक्शन तो इस मूवी का ठीक ठाक ही है, क्योंकि कुछ जगह हमें अच्छा लगता है तो कुछ जगह काफ़ी ख़राब लगता है। और अगर हम एडिटिंग की बात करें तो वो काफ़ी बेहतर हो सकती थी, क्योंकि इस मूवी के कुछ सीन्स को काफ़ी आसानी से चॉप किया जा सकता था। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो वो ठीक ठाक ही है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये एक ठीक ठाक मूवी है जिसे आप देखोगे तो आप बोर तो नहीं होंगे, लेकिन अगर स्किप करोगे तो अफसोस नहीं करोगे। तो आपको ये मूवी देखनी है नहीं, ये आपके ऊपर है। और अगर आपने ये मूवी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।